हेलो दोस्तों स्वागात अब सबको Magic Zone के एक नए वीडियो पर दोस्तों बहुत दिनों से बहुत साले लोग विज़ कर रहे थे कि भाई कुछ बढ़िया एक math puzzle लेके आओ जिसको देखकर और सुनकर मतलब लोग एकदम हैरान हो जाए ठीक है तो आज इस math puzzle को आप अगर किसी को पूछोगे मतलब आप किसी को करने दोगे तो बंदा 95% या फि 98% चांस है कि वो बंदा नहीं कर पाएगा ठीक है तो मतलब कुछी कुछी percent लोग यह कर सकते हैं तो अगर आपके लिए भी यह challenge है आप क्या करो अभी इसको देखके इधर वीडियो को pause करके सोच हो कि क्या आसकता इसका answer ठीक है मतलब इदर one two three four four चार बॉकस है इधर जो बैठेगा इधर जो bैठेगा प्लस करके 8 आएगा इधर जो बैठेगा इधर कुछ बैठेगा उसके साथ कुछ बैठ के ठाटिन आयेगा और इधर भी मिलाना है आपको इधर से कुछ बैठेगा उसके साथ यह माइनस करने के पाद 6 आएगा ठीक है यह आपको करना है तो हाली में तो बहुत पजल लोग पसंद कर रहे थे इसलिए में पजल लाया हूँ आप सबके लिए तो यह दिमाग को एकदम घुमा देगा ठीक है तो चलिए अब इसको solve करते हैं और अगर आप मेरा challenge accept करते हो त अगर आपके पास answer है तो वो comment में जरूर भेजो ठीक है लेकिन खुद का answer भेजना मेरा answer देखके मत भेजना ठीक है दो चीटिंग मत करना ओके तो चलिए इसको solve करते हैं इसको अभी रखते है थोड़ा से side में मेरे पास एक miniature version है ठीक है मैंने उसको बड़ा एक लिखा था जिससे सबको देखने में आसानी हो तो यह वही है मतलब मैंने इधर करने के लिए कुछ भी अलग से नहीं किया है वही है तो अब इसको solve करने के लिए दोस्तों अगर आप ठीक से सोचोगे तो आप देख पाओगे कि एक दो तीन चार चार बॉक्स है और इधर दोनों इधर तीन बैठेगा तो इधर भी बैठेगा कि दोनों बॉक्स में तो अब यह हमको पता चल गया है तो हम क्या करेंगे इसको ही आगे ले जाएंगे और इस एंसर को निकालेंगे अब आप सोच सेक्ते हों कि 5-3 आपने बोला क्या 5-3 एंसर है चलिए देखते हैं एक बार देखते हैं 5 3 8 ठीक है 5 इधर 3 है इधर 5 8 हो रहा है लेकिन इधर है 5 तो इधर हम लोग अगर 5 के साथ कितना एट करना पड़ेगा 5 के साथ 8 आट करना पड़ेगा 8 तेरा हो जा रहा है लेकिन इधर नहीं होगा 8-5 नहीं हो आता है 6 तो इसका एंसर 5 से नहीं है कुछ और है तो मैं जह सब बोल रहा था कि A इसको पकल लेता है कि ये हम लोग equation के लिए पकल लेता है कि ये A है ये दोनों को हम लोग A पकल लेते है और इसको पकल लेते है B इस बोक्स के जो नमबर आएगा वो आएगा B ठीक है तो अब इधर से हम लोग दो equation देख सकते है ठीक है थोड़ा से इसको side में करते है और इसको एक blank page में करने का कोशिश करते है एक बाल लिख लेते है फिर इसको भी हटा देंगे ठीक है दोस्तों तो आप इधर दो equation देख सकते हैं ठीक है इधर हम इधर ऐसे लिख सकते है A plus B is equal to 13 ठीक है क्योंकि A plus B आएगा 13 हम लोग अगर इसको A ये दो एक ही है इसको B पकल लेंगे तो और भी एक equation है वो है B minus A is equal to n ठीक है तो उसको भी लिख लेंगे B minus A is equal to 6 ठीक है तो अब हम इसको थोड़ा सा side में कर लेंगे ठीक है तो अब यही हमारे सामने यही है मुश्किल की हमें इसका value निकलना है A और B का value हमको निकलना है अगर हमने A या फिर B का value निकल लिया तो यह equation एकदमी हो जाएगा और यह puzzle भी हम लोग इसली solve कर पाएगे तो अगर आप ठीक से सोचोगे तो यह puzzle सिर्फ ऐसे ही solve नहीं होगा मतलब आप से उसके कुछ भी number try कर लो यह almost नहीं होने वाला ठीक है इसके लिए चाहिए आपको perfect mathematical calculation तो इधर A B है इधर B minus A है तो हम लोग को क्या करना पड़ेगा A को इधर लाने पड़ेगा B को उधर लाने पड़ेगा तो इसके वज़े से इसका जो इसके पहले का जो number है मतलब यह minus यह change नहीं होगा ठीक है दोस्तों तो हम लोग इसको ऐसे भी लिख सकते हैं इसको हम लोग फिर से लिखते हैं ठीक है A plus B is equal to 13 और इसको आगे ले जाएंगे इसको जिससे यह वही रहेगा minus A B के plus A plus B is equal to 6 तो दोस्तों अब अब अगर हम इस से, इस फाले चीश से यह वाला चीश माइनस करें तब आजाएगा A का वेलू अगर plus करेंगे तो आजाएगा B का वेलू B का वेलू भी हम लोग निकल सकते हैं लेकिन B का वेलू एक ही जगा पे है a का value दो जगापे है तो हम लोग a का value भी पहले निकालते हैं तो अब इसको minus करेंगे ठीके तो इदर हम लोग minus करेंगे तो आप लोग जानते ही हो कि minus minus plus हो जाता है तो इधर 2a होगा 2a plus इधर plus है तो इधर minus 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 plus minus हो जाएगा तो ये कट जाएगा minus हो जाएगा ठीके तो इधर आजाएगा 7 तो हम लोग के पास जीकेशन आया है वो है 2a is equal to 7 तो हम लोग ऐसे लिख सकते हैं a is equal to 7 by 2 जिसका answer एकदम से आएगा 3.5 तो a का value है 3.5 ठीके ये point में निकलेगा answer तभी हम लोग ये नहीं कर सकते थे क्योंकि एक पूरा number के साथ ये नहीं होगा point निकलेगा तो a का value है 3.5 तो चलिए अब जल्दी से देख लेते हैं क्या ये होता है ठीके हम लोग जानते है a का value है 3.5 तो हमने पकड़ा था इधर a और इधर a और इसको b पकड़ा था ठीके ये भी कागज है हमारे पास तो हम लोग इधर लिख लेगे a का value 3.5 तो दोस्तों 3.5 के साथ क्या add करने से 8 आएगा ये तो हम सभी जानते हैं कि इधर आएगा 4.5 ठीके ये equation मिल गया अब इधर भी 3 का ही value है ठीके a का value है तो हम लोग इधर एक तम आग बंग करकर लिख सकते हैं 3.5 4.5, 8 ठीके अब निकलना है b का value b का value तो easy है दोस्तों 13 में 13 के साथ क्या और add करने के बाद 3.5 और क्या add करने के बाद 13 आएगा ठीके तो ये तो easy है 9.5 9.5 3.5 हो जाता है 13 तो इधर 3.5, 4.5 हो जाता है 8 अब देखना ये है कि 9.5 माइनस 3.5 is equal to 6 दोस्तों सारा equation एक जम perfect हो गया ठीके तो ये था इस awesome puzzle का answer ठीके आप आप लोगो ये अच्छा लगा हो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को कर दीजे लाइक, subscribe कर लीजे इस चैनल को और इस वीडियो को भी share कर लीजे अपने दोस्तों के साथ तो दोस्तों मिलते अगले वीडियो पर कोई अच्छे magic या फिर puzzle के साथ तब तक बढ़े रहे ये magic zone पर और ऐसे ही awesome awesome चीज़ सीगते देगे